नमस्कार धर्ण टीवी में आपका स्वागत है। आज हम बार करने जा रहे है राधा अश्ट्मी की दरसल इस बार 6 सितंबर को राधा अश्ट्मी व्रत है। यह राधा रानी के अफ्तरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। श्री कृष्ण की भक्ति प्राप्त करने के लिए राधा जी की कृपा अत्यन तावश्यक है। बिना राधा जी के भक्ति के श्री कृष्ण भक्ति प्राप्त नहीं की जा सकती है। राधा का नाम कृष्ण के पहले आता है। इस दिन यदि हम भक्ति भाव से राधा जी की भ तो भगवान कृष्ण प्रसन होकर मनुवान्चित फल प्रदान करते हैं। राधा भक्ती हैं, राधा माता हैं, राधा नाम संसार के हर दुखों को हरने वाला है। आए जानते हैं राधाश्ट्मी को सुख सम्रिद्धी प्राप्त करने के उपाए। इस दिन पूजा घर में राधा कृष्ण की मूर्ती का श्रिंगार करके भजन तथा कीर्टन करना चाहिए। समूह में संकीर्टन आत्मिक सुख के साथ साथ मनोवान्चित मनो कामनाव की प्राप्ती भी करवाता है। राधाश्त्मी के दिन श्री विष्णु सहस्र नाम का पाठ अवश्य करना चाहिए। आज इस कुस्तक के अकेले पाठ का कोई फल तभी प्राप्त होगा जब साथ में आप श्री सूख का भी पाठ करेंगे क्योंकि यही दोनों पूजाएं मिलकर भगवान विष्णु तथा माता लक्ष्णी को प्रसंद करेगी। आज के दिन गीता का पाठ अवश्य करना चाहिए। गीता का ज्यान आत्मसात करने से जीवन में श्री कृष्ण क्रिपा प्राप्त होती है तथा अंत में श्री कृष्ण के धाम में स्थान मिलता है। आज के दिन श्री मदभागवत का कुछ श्रवन या वाचन कर ले तो प्रेंग, गीत तथा नृत्य ही राधा तथा कृष्ण की भक्ति प्राप्त करने का सबसे सहच तथा सरल मार्ग है. अतह भक्ति गीतों को गाए, नृत्य करिये तथा पूरे बातावरण को कृष्ण भक्ति में रंगिये. इस दिन किसी पुराने मंदिर के जीर्नोधार का कार प्रारम कर पूर्ण करने का संकल्पले इससे जीवन में कभी कमी नहीं आएगी तथा खूब संपन्नता आएगी. आज के दिन दान का बहुत महत्व है. भंडारा कराये तथा सब लोग प्रसाथ पाएं. ऐसा करने से आपके कई जन्मों के पापों का नाश होगा तथा पु एकन पर क्लिक कर.